यहाँ देखो ये कडूर की कहानी है दो बेहने थी कदुरू और विनीदा महर्शिक कश्यप की सबसे प्रियपतनिया उन्होंने प्यार से दोनों को एक-एक वरदान दिया कदुरू ने मांगा कि वो हजार पुत्रों की माँ बने विनीदा ने बस एक पुत्र मांगा लेकिन वो कदुरू के हजार पुत्रों से ज्यादा शक्ति शाली हो महर्शिक के आशिर्वात से कदुरू ने हजार अंडों को जन्म दिया विनीदा ने बस दो अंडों को जन्म दिया समय के साथ कद्रू के अंडे फूटने लगे हर एक अंडे के अंदर एक साप था विनीता का मन अधिर्दा और इर्शा से भर गया कि उसकी बहन के अंडे पहले फूट रहे थे इसके चलते उसने अपने अंडों में से एक को खुद ही फूट दिया विनीता के अंडे के अंदर एक आधा बना बक्षी जैसा चीव था अपनी मा के कारियों से गुसा होकर उसने उन्हें श्राब दिया कि वे दूसरे अंडे के फूटने तक वो कद्रू की दासी बन कर रहेंगी और अगर उन्होंने अंडे फूटने तक धरिया नहीं रखा तो वो सारी जिन्दगी एक दासी बन कर रहेंगी और इसलिए अपने आधे जन्मे बच्चे के श्राब से और कद्रू और उसके नाग बच्चों की साजिश की वज़े से विनिता अपनी बहेंगी दासी बन गई कई साल पीद गए और एक दिन विनिता का दूसरा अंडा फूटा और उसमें से निकला भक्षिराज करूर अपनी मा को दासी बना देख करूर ने नागों से उन्हें आजाद करने को कहा वे मान गए लेकिन एक शर्त पर की करूर स्वर्ग जाएगा और उनके लिए अम्रित लेकर आएगा करूर अपनी मा के लिए देवों के स्वर्ग गया वो बहुत शक्तिशाली था इसलिए देव उसे हरा नहीं पाए और वो उनसे अम्रित ले आया मैंने देखा कि गरूर ने अम्रित अपने लिए नहीं रखा तो मैंने उसे खुद को सौंप दिया क्योंकि उसका दिल साफ था मैंने उसे अमर्ता का वर्दान दिया और बदले में उसने मेरा वाहन बनने का उपहार दिया अगर मैं ऐसा चाहता मैंने गरूर को चेताव नहीं दी कि नागो का स्वभाव धोका देने वाला है गरूर अम्रित के साथ नागो के पास पहुँचा लेकिन उसने एक चाल चली उसने कहा कि इसे केवल तब ही लिया जा सकता है जब वे खुद को पवित्र नदी में जाकर शुद्ध करे जब वे नहा रहे थे उसने उन पर हमला कर दिया और उन्हें खा गया उसने अपनी मा विनिता को आजाद किया सुरक्षा के लिए प्रम्हा अम्रित ले गए और उसे वापस स्वर्ग में रख दिया झाल